गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल में welcome है। आप नए हो तो सब्सक्राइब करना बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहले तो मैंने गैस पर पैन रखे हैं, उसके बाद मैंने एक दो स्पून घी डालेंगे। शुद्ध घी घर के बना हुआ है, बहुत टेस्टी लगेगा। मैंने एक कप काजू डालकर भुनेंगे। अब कम फ्लेम पर भुनेंगे। काजू भूनने के बाद बादाम डालकर भुनेंगे। काजू और बादाम दोनों बराबर होना चाहिए। गैस को कम करके भूनना है। काजू और बादाम भूनने के बाद मैंने कद्दू का बीज डालकर भुनेंगे। एक दो मिनट में भुनना जाना चाहिए। गैस बंद कर देंगे। कुछ जाने के बाद प्लेट में निकाल देंगे। ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसी पैन में शुद्ध घी डालेंगे। पैन गरम है, घी पिघल जाएगा जल्दी। सौ ग्राम काजू था तो सौ ग्राम बादाम था, तब दोनों दो सौ ग्राम हुआ। तो मैंने दो सौ चीनी डालेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालना है। पानी डालेंगे तो gajak सही नहीं बनेगा। देखिए दोस्तों, चीनी थोड़ा थोड़ा पिघल रहा है। चाशनी को कम फ्लेम पर चाशनी को पकाना है, नहीं तो जल सकता है। तो चाशनी पिघल रहा है तो थोड़ा ब्राउन हो रहा है। चाशनी पूरी तरह पिघल चुका है, एकदम ब्राउन की तरह लग रहा है, तो गुड़ जैसा कलर आ रहा है। अब गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करके ड्राई फ्रूट डालकर जल्दी जल्दी चलाएंगे, नहीं तो हार्ड हो सकता है। पहले तो नीचे में तेल लगा देंगे। आप चाहे तो रोटी वाला चौकी पर तेल लगा सकते हैं, उस पर भी चाशनी डाल सकते हैं। मैंने तो नीचे में चाशनी डालकर बेलन से बेल दूंगा, एकदम पतला बेलना है। उसके बाद चाकू से कट करेंगे, बर्फी जैसे कट करेंगे। अभी चाशनी नरम है, चाकू से नहीं कट हो रहा है तो छन्नी वाले से कट करेंगे। छन्नी से अच्छे से कट हो जा रहा है। चाशनी ठंडा हो गया है तो अच्छे से टूट जा रहा है, खाने में एकदम कुरकुरे लगेंगे। तो अब प्लेट में सजा देंगे। दोस्तों मेरा रेसिपी कैसा लगा? दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जवाब देने के लिए तैयार हूँ मैं। दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.